सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 23 अक्टूबर दिन बुधवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है। आज पुनर्वसु नक्षत्र है और शिव योग है, साथ ही आज भद्रा करण है। आज चंद्रमा मध्य रात्रि 12 बजे तक मिथुन राशि में है, उसके बाद कर्क राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आज दक्षिण या पश्चिम दिशा की यात्रा से लाभ उठा सकते हैं। यदि इन दिशाओं के अलावा किसी दिशा की यात्रा आवश्यक है तो यात्रा पर निकलने से पूर्व एक चम्मच दही में शक्कर या गुड़ मिलाकर खाएं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। यदि आपके पास बड़ा घर है तो आप घर में अलग से पूजा रूम बना सकते हैं। यदि ऐसा नहीं है तो किसी भी उस कक्ष में पूजा के लिए स्थान बनाया जा सकता है जो कि घर के प्लॉट में उत्तर या पूर्व दिशा में आती है। यदि उत्तर पूर्व कॉर्नर में मंदिर है तो उसके बिल्कुल सट कर कभी भी सीढ़ियाँ, टॉयलेट, स्टोर रूम या रसोई नहीं होनी चाहिए। घर में पूजा कक्ष को बहुत बड़ा नहीं बनाना चाहिए। हमेशा ध्यान में रखें कि उत्तर पूर्व की दिशा देव दिशा है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि यहाँ मंदिर ही हो, लेकिन इसका शुद्ध और निर्दोष रहना बहुत ही आवश्यक है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए सरकारी विभागों से भी कोई परेशानी देने वाला समाचार प्राप्त होने की आशंका बनी रहेगी। हालांकि आज का दिन व्यापारी वर्ग के लिए लाभदायक दिखाई देता है। मानसिक तौर पर परेशानी से बचने की कोशिश करें। पेट दर्द की शिकायत हो सकती है। वृषभ राशि वाले लोग अगर आलस्य त्याग कर अपने प्रयासों में तेजी लाएं तो लाभ होगा। घर में भोग विलास की चीजों की खरीद हो सकती है। कहीं बाहर घूमने का कार्यक्रम भी बन सकता है। चोट मोच का भय हो सकता है, इसीलिए वाहन चलाने में सावधानी बरतें। आज का दिन आलस्य और थकान में बीतेगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए स्वभाव में उग्रता के कारण संपर्कों के प्रभावित होने का भय है। नई साज सजावट से घर की शोभा में अभिवृद्धि होगी। साथ ही पारिवारिक जीवन में कुछ मतभेद होने की आशंका है। धन और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के मामले में ज्वर आदि की शिकायत रहेगी। कर्क राशि वाले लोग हल्की खांसी या छाती संबंधी रोगों से भी ग्रस्त हो सकते हैं। परिवार में मैत्रीपूर्ण वातावरण बना रहेगा। स्त्री पक्ष का सहयोग प्राप्त होगा। अपने परिश्रम से भाग्य वृद्धि होगी। सुख सुविधाओं की कमी महसूस होगी। क्रोध पर संयम बरतें। सिंह राशि वाले सरकारी कर्मचारियों के लिए कुछ परेशानी वाला दिन रह सकता है। बेहतर होगा कि उच्च अधिकारियों से बनाकर रखें। जीवन साथी से मतभेद सार्वजनिक होने से समाज में प्रतिष्ठा को क्षति पहुंच सकती है, इसीलिए वाणी पर नियंत्रण रखें। कन्या राशि वाले व्यापारियों के लिए कुछ नए सौदे हो सकते हैं जिनसे शाम तक लाभ होने की संभावनाएं हैं। दैनिक खर्च में कटौती करें तो भविष्य की अनेक परेशानियों से बच सकते हैं। आकस्मिक घटनाओं से भयभीत रहेंगे। नजर दोष जैसे तंत्र प्रयोग हो सकते हैं। भाग्य का पूरा साथ नहीं मिल पाएगा। तुला राशि वाले लोगों के लिए आर्थिक मामलों में आज का दिन बेहद शुभ है, लेकिन वाहन चलाने में सावधानी रखने की आवश्यकता भी दिखाई देती है।
माता से भी लाभ मिलेगा। कुछ आकस्मिक खर्च भी हो सकते हैं। मित्रों और भाइयों से सहयोग की अपेक्षा आज आप रख सकते हैं। वृश्चिक राशि वाले लोगों को परिवार में पत्नी और पुत्र से अच्छे समाचार मिलेंगे। आज आपके लिए खर्च की अधिकता से परेशानी रहेगी, क्योंकि आमदनी की तुलना में खर्च बढ़ा चढ़ा होने से बैलेंस नहीं रह सकेगा, लेकिन दैनिक रोजगार में आज आपके लिए वृद्धि होगी। धनु राशि वाले विवाह योग्य व्यक्तियों को सगाई संबंधों के मामले में कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। जो सज्जन बिजनेस करते हैं उनको नए ऑफर मिल सकते हैं। यदि बिजनेस संबंधी यात्रा करते हैं तो उससे लाभ की संभावना भी आज आपके लिए बनती दिखाई देती है। मकर राशि वाले लोगों को सफलता के लिए एक से अधिक प्रयास करने की जरूरत है। व्यापार में किसी नई वस्तु का समावेश हो सकेगा। इससे व्यापार जगत में आपकी उपस्थिति स्थापित होगी। काम के बीच-बीच में थोड़ा आराम करें और देर रात तक काम ना करें। kumb राशि वाले राजनीति से जुड़े लोगों को कोई नया पद या उत्तरदायित्व प्राप्त हो सकता है। सामाजिक यात्राओं से पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकेगी। आज रोगों के इलाज के पीछे धन के खर्च होने की आशंका बनी रहेगी। हालांकि दोपहर बाद कुछ राहत का आज आप अनुभव करेंगे। मीन राशि वाले लोगों को व्यवसायिक कार्यों में अरुचि पैदा होने से कार्य बाधित होंगे। बैंक और फाइनेंस के संबंध में उलझनें बढ़ सकती हैं। आज आपको क्रोध और वाणी पर संयम बरतना होगा। स्थान बलि शनि परिश्रम का बहुत अच्छा फल देगा। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.com के साथ।